नमस्कार, स्वागत है आपका आज के prime debate में। haryana में भाजपा और हजका गठबंधन टूटने की कगार पर नजर आ रहा है। चार साल पहले हुए इस गठबंधन को लोकसभा चुनाव के बाद जबरदस्त झटका लगा है। हजका की हार और भाजपा की जबरदस्त जीत ने गठबंधन के भविष्य पर सवालिया निशान लगा दिया है। भाजपा विधायक दल के नेता अनिल विज हजका को लंगड़े घोड़े की संज्ञा दे चुके हैं, साथ ही कह चुके हैं कि कोई भी लंगड़े घोड़े पर दाव नहीं लगाता। वहीं हजका भी नाराजगी में बयान दे चुकी है कि अगर BJP ने ऐसा कुछ किया तो वो अक्टूबर में होने वाले haryana विधानसभा चुनाव में सभी नब्बे सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े करेगी। लोकसभा चुनाव में haryana की सात सीटें जीतकर उत्साह से लबरेज प्रदेश भाजपा के नेता अब हजका के साथ गठबंधन पर विचार की बातें कर रहे हैं। हजका सुप्रीमो कुलदीप बिश्नोई की हार के साथ ही हजका हिसार और सिरसा की दोनों सीटें गंवाकर बैकफुट पर खड़ी है। ऐसे में भाजपा नेता गठबंधन को लेकर मुखर हो रहे हैं। करनाल सांसद अश्विनी चोपड़ा, भाजपा विधायक दल के नेता अनिल विज जैसे नेता गठबंधन पर ऐतराज जता चुके हैं। अब एक और नेता ने कह दिया है कि हजका का भाजपा में विलय हो जाना चाहिए।
मेरी मानी जाए और मेरा सुझाव लिया जाए तो मैं ये चाहूँगा कि हजका से ऐसी अपील की जाए कि हजका जो है वो पूरी की पूरी पार्टी भारतीय जनता पार्टी में मर्ज हो जाए और प्रदेश में भाजपा नब्बे की नब्बे सीटों पर चुनाव लड़े और जिससे निश्चित तौर पर प्रदेश में कमल खिलेगा और भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री प्रदेश में बनेगा।
वहीं हजका ने धमकी दी है कि अगर भाजपा ने गठबंधन के खिलाफ कोई कदम उठाया तो वो सभी नब्बे सीटों पर उम्मीदवार उतारेगी।
हम कोई खैरात नहीं मांग रहे, ना हम खैरात लिया करते हैं। हमारा हक है ये। समझौते में लिखा है, इसी बात पे समझौता हुआ था आठ दो। पैंतालीस एक सीट भी कम लेने का मतलब नहीं है।
हालाँकि इस मुद्दे पर प्रदेश भाजपा की सोमवार को एक अहम बैठक होने वाली है। माना जा रहा है कि इस बैठक में भाजपा हजका गठबंधन पर राय शुमारी की जाएगी। haryana विधानसभा चुनाव अक्टूबर में होने वाले हैं। ऐसे में गठबंधन पर भाजपा भी जल्द फैसले को बाध्य है। तो क्या भाजपा हजका गठबंधन वाकई टूटने की कगार पर खड़ा है? आज के इस मुद्दे पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है भाजपा से नेता हैं ज्ञानचंद गुप्ता जी। बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए। साथ ही हजका से नेता है नीति निशीत भट्ट जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। वरिष्ठ पत्रकार संजीव पांडे जी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। साथ ही इनेलो से सीमा चौधरी भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अपने मेहमानों का करना चाहेंगे।
ज्ञानचंद गुप्ता जी, आप आपसे ही शुरुआत कर लेते हैं क्योंकि विवाद आपकी पार्टी की ओर से ही खड़ा हुआ है। बयानबाजी आपके नेता लगातार कर रहे हैं। अनिल विज की अपनी राय आपने कही थी कि उनकी अपनी निजी राय है और कहकर मामला दबाने की कोशिश की थी, लेकिन हर छोटा बड़ा नेता, यहाँ तक कि करनाल के सांसद अश्विनी चोपड़ा भी कह रहे हैं कि समझौते पर, गठबंधन पर विचार होना चाहिए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसमें हर व्यक्ति को अपने विचार रखने का अधिकार है, लेकिन फैसला, अंतिम फैसला जो पार्टी की हाईकमान करती है।
जी। हम्म।
और पार्टी में गठबंधन के बारे में जहाँ तक विचार है, हर समय गठबंधन जब से हुआ है, आज जो परिस्थितियाँ हैं उसके मुताबिक गठबंधन के ऊपर विचार हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ये ज़रूरी नहीं कि पैंतालीस पैंतालीस हो या पैंतालीस ना रहें, लेकिन विचार करने की गुंजाइश हमेशा रहती है।
हम्म। जी, आप कहते हैं कि विचार होना चाहिए।
आज जिस प्रकार से आज जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी पूरे देश के अंदर जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने परचम लहराया है और जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी को लोगों ने स्वीकार किया है, नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी केंद्र में सत्ता में आई है, तो उस दृष्टि से जहां आगामी जो गठबंधन हुए हैं उनके ऊपर भी समीक्षा होने के लिए कोई किसी को ऐतराज़ नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म
अगर बैठ के बैठ कर के हम विचार विमर्श कर सकते हैं, हो सकता है पैंतालीस पैंतालीस पर ही दोबारा बात हो जाए, लेकिन कोई ये कहे कि इसके ऊपर विचार ही नहीं हो सकता, ये तो पत्थर की लकीर है, तो मैं समझता हूँ कि ये ठीक नहीं है।
हम्म। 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 जी, लेकिन उस विचार का क्या मतलब जब वो 45 सीटों पर अड़े हुए?
इसके देखिए, अड़ने की बात दूसरी है, धरातल की वास्तविकताओं को ध्यान में रखते हुए गठबंधन के गठबंधन का हित किस चीज़ में है, मेरा व्यक्तिगत किसी और चीज़ में हो सकता है, लेकिन गठबंधन के हित का ध्यान रखते हुए हमें विचार करना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी जी, हजका से जान लेते हैं। हजका अड़ी हुई है कि 45 सीटों से कम पर वो नहीं मांगे मानेंगे, साथ ही ढाई साल के लिए मुख्यमंत्री का पद भी आप मांगते हैं। भाजपा कह रही है कि विचार करेगी, आप विचार को तैयार हैं?
मैम, सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर करना चाहूँगा कि जो ये कह रहे हैं कि जो 45 45 का फॉर्मूला है वो कोई पत्थर पे लकीर नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं 2 दिसंबर 2012 में सिरसा में रैली हुई थी, सुषमा स्वराज जी और नितिन गडकरी जी आए थे।
हम्म। हम्म।
गडकरी जी उस वक्त प्रधान थे भाजपा के, और उनके एग्जैक्ट वर्ड्स ये थे कि ये समझौता के ऊपर सुषमा स्वराज और नितिन नितिन गडकरी के साइन है और ये पत्थर पे लकीर है।
हम्म। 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 हम्म।
उनके एग्जैक्ट वर्ड्स ये थे।
हम्म। हम्म।
Let me complete.
Hmm hmm.
Number एक। नंबर दूसरी बात, ये हुआ क्या है, ऐसा क्या हो गया कि हमें अभी एकदम से विचार विमर्श करने की या उसकी बात हुई।
जी। हम्म। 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 जी।
भाजपा आपस में क्या विचार करना चाहती है वो उनका स्टेट यूनिट और वो उनका
हम्म।
नहीं,
लेकिन आप
वो है, वो उनका
गठबंधन
विचार के लिए तैयार नहीं है।
मैटर है। एक सेकेंड, एक सेकेंड,
गठबंधन के हित में
जी, लेकिन जी।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, चावला जी मुझे कंप्लीट कर दीजिए।
जी।
सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो भाजपा को जीत भी मिली है, haryana में भी जो जीत मिली है, सात सीटें आई हैं, उसमें हजका का भी उतना ही रोल है जितना भाजपा का है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी।
Because हम एक सच्चे हमने
तो आप अपने हार के बावजूद अपने आप को कम नहीं आंकते।
हार हार तो राजनीतिक, चुनावी राजनीति में हार जीत चलती रहती है। क्या स्मृति ईरानी जी एक लाख वोट से हारे हैं, ज़्यादा एक लाख वोट से ज़्यादा हारे हैं, पर आज वो यूनियन मिनिस्टर हैं, कैबिनेट मिनिस्टर हैं।
जी। हम्म। हम्म।
अरुण जेटली जी एक लाख वोट से हारे हैं, वो यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर ना सिर्फ वित्त मंत्री हैं, डिफेंस मिनिस्टर भी हैं।
जी जी। जी। हम्म। हम्म।
हार जीत क्या होती है, ये तो सब चलता रहता है।
जी। एक आइस जमा हुआ नजर आ रहा है गठबंधन दलों में। संजीव जी आपसे जानना चाहेंगे, एक पत्रकार के नाते इस आइस को जो जमा हुआ है दोनों दलों के बीच में किस तरह से आंकते हैं? क्या गठबंधन का भविष्य लग रहा है आपको?
देखिए, दो तरह की बात है। <clears throat> इसमें कई परिप्रेक्ष्य में आप इसको देखिए कि देखिए, haryana में जो भारतीय जनता पार्टी और हजका का जो गठबंधन है, उसमें जो सबसे बड़ी मुझे जो राजनीतिक रूप से जो कुलदीप बिश्नोई की जो राजनीतिक जो परिपक्वता जो है वो थोड़ी मुझे कम नज़र आई है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय दल ऐसा है जिसको सामान्य रूप से सहयोगी दल दबा कर चलते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
एक कुलदीप बिश्नोई ही ऐसे क्षेत्रीय दल नजर आए जो भाजपा वालों को दबा नहीं पाए, नहीं तो अकाली दल Punjab में दबा के चलता है, अपनी मर्जी से फैसले करवाता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
महाराष्ट्र में शिवसेना अपनी मर्जी से फैसले करवाती है, बिहार में नीतीश कुमार भी करवाते ही रहे और नरेंद्र मोदी फैक्टर नहीं रहता तो भाजपा के लोग, मतलब कि शासन जो चल रहा था वो नीतीश कुमार चला रहे थे, भाजपा के लोग वहाँ चौकीदारी की भूमिका में थे।
हम्म हम्म। करवाते रहे थे। जी। जी जी।
तो मैं समझता हूँ कि कुलदीप बिश्नोई की एक राजनीतिक इमेच्योरिटी, आप जिसको बोल सके कि ये इमेच्योरिटी ये थी कि उन्होंने करनाल सीट भाजपा के दबाव में छोड़ा।
हम्म। हम्म हम्म।
और मैं समझता हूँ कि जिस समय करनाल सीट भाजपा को छोड़ने के लिए कहा गया था, भाजपा के लिए, अगर कुलदीप बिश्नोई थोड़ा सा साहस दिखा के ये भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व के धमकी देते कि हम अभी गठबंधन तोड़ने की स्थिति में आ सकते हैं और मैं गठबंधन तोड़ दूंगा, चाहे मुझे अकेले ही क्यों ना लड़ना पड़े, तो भाजपा वो करनाल सीट नहीं छोड़ती।
हम्म जी। जी जी। हम्म। हम्म। जी जी जी।
एक दूसरी मैं बात ये कहना चाह रहा हूँ कि बात ये है कि भारतीय जनता पार्टी अगर आज गठबंधन तोड़ भी देती है तो भारतीय जनता पार्टी का ऑप्शंस क्या है?
हम्म। जी।
भाजपा के अंदर तीन गुट, तीन तरह की सोच है।
हम्म।
कुलदीप बिश्नोई भाजपा में आ जाए, हजका से गठबंधन टूट जाए, और या तो आ, क्या कहा जाता है, Indian नेशनल लोकदल से आप गठबंधन कर लीजिए।
हम्म। हम्म। जी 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 जी।
अब Indian नेशनल लोकदल के साथ जब अगर गठबंधन करना चाह रहे हैं तो उसमें कई जगह प्रॉब्लम्स हैं आपके लिए।
जी जी।
एक गुट नहीं चाहता है, एक गुट हजका से ही चाहता है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। इनेलो की, की नेता हमारे साथ हैं, उनसे जाने थे। सीमा जी क्या कहेंगे कि इनेलो गठबंधन के लिए तैयार है विधानसभा चुनाव में भाजपा के साथ?
नहीं, बिल्कुल हमारे तो पिछले जितने भी हमारे समान समारोह चल रहे हैं पूरे haryana प्रदेश में, तो अब चौधरी अभय सिंह जी ने और दुष्यंत चौटाला जी ने साफ ही कह दिया कि हम अपने बलबूते पे ये विधानसभा चुनाव लड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आप देखिए, अगर bjp के साथ हमारा गठबंधन नहीं हो रहा, क्योंकि आप देखिए इस एमपी के चुनाव में जितने भी पांच ऐसे एमपी जीत के हैं जो कि कांग्रेस छोड़ के तुरंत ही पार्टी ज्वाइन करी और भाजपा में आए और वो एमपी बन गए।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
मैं तो यही समझती हूँ कि भाजपा सिर्फ मोदी के नाम पर, मोदी साहब के नाम पर जीती है, क्योंकि
जी। जी। सवाल मैं करना चाहती थी सीमा जी से। जी।
लेकिन मैं उससे पहले कुछ कहना चाहता हूँ जो इस debate के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी जी। जी बोलिए।
ये जितनी अटकलें आ रही हैं कि सीट शेयर होगा या जो भी होगा, समीकरण बदलेंगे, ये जितनी बातें हम सुन रहे हैं हम ये सिर्फ स्टेट नेतृत्व से सुन रहे हैं भाजपा के।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो शीर्ष नेतृत्व है भाजपा का, चाहे उसमें राजनाथ सिंह जी हैं, गडकरी जी हैं, सुषमा जी हैं, कोई भी है, उनमें से तो किसी ने इस बारे में कुछ बोला नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
उनका तो जो लास्ट व्यक्तित्व है वो यही है कि जो हमने बोल दिया वो पत्थर पे लकीर है।
जी। हम्म, लेकिन रिकमेंडेशन तो स्टेट BJP से जाएगी।
स्टेट रिकमेंडेशंस की और सेंटर की उसके ऊपर कितना एक्ट करता है या नहीं करता, ये हमने बिहार में भी देखा है, ये हमने बहुत जगह देखा है।
हम्म।
ये कोई वो नहीं है, स्टेट वालों की अपनी निजी कुछ स्वार्थ हो सकते हैं।
हम्म। यानी आपको उम्मीद है कि हाईकमान जो भाजपा का है।
उम्मीद नहीं, उम्मीद के सवाल ही नहीं, विश्वास है, क्लियर है।
जी।
जो चीज एज एज ऑन डेट जो भाजपा के नेतृत्व ने बोल दिया और वो जो ग्राउंड पे भी वही है, उसमें बदलाव कहाँ आया?
जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो अटकलें भी आप लगा रहे हो तो इसलिए लगा रहे हो कि कुछ स्टेट के नेता जिनके अपने शायद निजी स्वार्थ हो सकते हैं या अपना निजी दृष्टिकोण हो सकता है, वो बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्टेट हायर कमांड से, भाजपा की हाई कमांड से तो कोई ऐसी बात नहीं आई।
जी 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 जी। ज्ञानचंद जी, आपसे जानना चाहेंगे कि बोल रहे हैं कि प्रदेश भाजपा के नेता कुछ भी कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं, ऐसा कुछ देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक लोकतांत्रिक तरीके से काम करने वाली पार्टी है।
हम्म।
प्रदेश के जो नेता हैं, प्रदेश की जो कार्यकारिणी है, प्रदेश की जो टीम है, उसको, उसके विचार को, उसकी जो यहाँ की राजनीतिक स्थिति के बारे में जो उनके विचार हैं, उनको पूरा महत्व दिया जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन अंतिम निर्णय राष्ट्रीय नेतृत्व करता है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। जी।
मैं एक बात अभी भाई साहब से कहूँगा कि हमारे यहाँ तो चलो यहाँ छोटे नेता बोल रहे हैं, प्रदेश के नेता बोल रहे हैं, आपके दल में से भी प्रदेश के और वो तो देश के एक ही वो है,
हम्म। हम्म।
हम्म।
हम्म।
तो वो क्यों बोल रहे हैं?
जी जी
उन्होंने तो सिर्फ रिएक्ट किया है
वो लो हाँ जी, वो तो
जी, उन्होंने बोला है खैरात नहीं मांग रहे।
उनसे,
खैर हाँ
जी
वो वो इसलिए, एक
तो वो
जी।
सेकंड, ये भी इसलिए बोला गया कि किसी मीडिया वाले ने उनसे सवाल पूछा।
जी। जी, जब
नहीं नहीं नहीं, ये ये
वो वो
बयानबाजी इस स्तर तक पहुंच
ये
बयान बयान एक सेकंड, बयानबाजी की स्टेट नहीं है, सिंपली एक मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि वो वही प्री स्टेटेड पोजीशन बोल रहे हैं 45 45 और कुछ नहीं।
जाती है। जी। जी। हम्म।
और ये हजका की तरफ
नहीं
नहीं, मैं
से
नहीं नहीं, ये है।
बयानबाजी के स्तर की बात कर रही हूँ निशित जी, बयानबाजी का स्तर है कि खैरात नहीं मांग रहे हम।
वो ऐसा है जी, वो बिल्कुल ठीक है, स्वाभिमान की बात है। जब एक बात दो राजनीतिक दलों ने बैठ के परिपक्व एटमॉस्फेयर में एक बात कर ली, डिसाइड कर लिया, और उसमें नहीं, तो क्या उससे पार्टी की पॉलिसीज बदल जाती हैं?
हम्म। तो अब तो भाजपा का नेतृत्व तो बदल चुका है केंद्र में।
बिल्कुल, जो उनके प्री, अगर इसका आप ये कहना चाहते हैं कि जो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने सिग्नेचर किए एक समझौते पे, क्या वो बदल जाएंगे?
हम्म। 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 क्या
देखिए, ये किसने कहा?
ये ये तो ये तो आप कह,
कोई समझौता
ये किसने कहा?
मैं नहीं, मैं
ये
लकीर का
इनकी बात का जवाब दे रहा
नहीं,
फकीर बना रहता है।
हूँ। नहीं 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 नहीं, वो तो उनकी
ये किसी ने कहा ही नहीं है।
हम्म।
बात का जवाब दे रहा हूँ।
ये किसने कहा कि राष्ट्रीय नेतृत्व ने
देखिए, मैं आपकी बात का
हम्म।
ना इसके बारे में कोई बात कही है,
जो उन्होंने कह दिया वही वही
हम्म।
ना
अब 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 चावला जी मेरी ही बात का
देखिए, चावला जी
चावला नहीं नहीं नहीं,
समर्थन कर रहे हैं।
नहीं, गुप्ता जी है।
जी।
हाँ गुप्ता, सॉरी
जी।
मैं राष्ट्रीय नेतृत्व ने हजका भाजपा गठबंधन को लेकर के आज तक एक भी कोई बयान नहीं दिया है।
sorry I am sorry ji. हाँ।
जी बिल्कुल।
लेकिन ये चर्चाएँ, व्यक्तिगत विचार चलते रहते हैं, लोगों के व्यक्तिगत विचार हैं,
वही वही मैं कह रहा हूँ, मैं भी ये
देखिए
हम्म हम्म।
ये मैं भी
ये व्यक्तिगत विचार हैं।
haryana में haryana में haryana में एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, तो राजनीतिक बयानबाजी पे ध्यान देने से अच्छा है कि पहले जरा सा वर्किंग देखिए पॉलिटिकल पार्टियों का कि 2009 के जब 10 में विधानसभा, 2009 में विधानसभा जब चुनाव हो रहे थे तो भारतीय जनता पार्टी ने पहले इनेलो से समझौता तोड़ा, फिर हजका से तोड़ा, अकेले लड़ी, चार सीटें आई और इस सारे मैनिपुलेशन में कांग्रेस का पूरा गेम प्लान भाजपा के अंदर चला।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 जी।
कांग्रेस और भाजपा के कुछ लीडरों के बीच स्टेट लेवल पे एक साठगांठ थी और बड़े तरीके से कांग्रेस ने वो फीड करके रिलेशंस को तोड़वा दिए, पहले चौटाला से तोड़ाए फिर हजका से तोड़वाए।
हम्म। जी।
तो ये एक मान के चलिए कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की जो स्टेट लीडरशिप है वो कहीं ना कहीं हुड्डा के साथ और कांग्रेस के साथ एक मतलब कि नेगोशिएशन में रहती है, उस नेगोशिएशन का नुकसान भाजपा को उठाना पड़ता है।
हम्म। जी।
मैं इस, मैं इस, इस
हम्म। जी।
और नहीं, मैं पहले पूरी बात बोल
बात को
बहुत बड़ा एलिगेशन।
लीजिए, मैं, मैं इसलिए बता रहा हूँ,
नहीं, नहीं, मैं इस बात को बिल्कुल मानता नहीं है। ये बहुत कोई
जी जी।
इसलिए बता रहा हूँ कि 2009 में जब समझौता टूटा
सिर्फ, सिर्फ नहीं, नहीं, सिर्फ
हम्म।
तो चौटाला साहब से समझौता टूटने का कोई रीजनिंग नहीं था, not a Single reason कि आप चौटाला से क्यों समझौता तोड़ रहे हैं।
hmm. hmm.
चौटाला के ऊपर कोई भ्रष्टाचार का केस नहीं था उस समय, चौटाला केस था लेकिन कोई सजा नहीं हुई थी चौटाला साहब पे।
जी। हम्म। जी। जी।
फिर अगर आपने तोड़ भी लिया, हजका समझौता कर लिया पैंतालीस पैंतालीस पे, इलेक्शन से 20 दिन पहले क्यों समझौता टूटा आपका, क्या कारण है, कोई रीजनिंग, पक्की रीजनिंग कोई बताए।
हम्म। हम्म। हम्म।
सेकंड, आज जब बात हो रही है, आप एक बात बताइए कि अगर आप आज समझौता तोड़ते हैं तो
लेकिन टूटने इसका मतलब ऐसा है संजीव,
जी जी।
आपके पास चौटाला साहब से समझौता अगर करेंगे, चौटाला साहब आपको 45 सीट नहीं देंगे, चौटाला साहब आपको 20-25 सीट पे ही निपटा देंगे और 20-25 सीट से ज्यादा
जी। जी। लेकिन अभी तो इनेलो भी
देखिए ये,
चौटाला साहब देंगे भी नहीं।
उस मूड में नजर नहीं आ रही। इनेलो को लोकसभा में जो जीत हासिल हुई है उससे काफी उत्साहित नजर आ रही है इनेलो।
ये देखिए ये,
कौन सा? एक बात मेरी बात सुन लीजिए,
बिल्कुल।
जी।
लोकसभा की सीट में haryana में विधानसभा में 9 लोकसभा की सीटें मिली थी कांग्रेस को 2009 में।
हम्म, हम्म।
जब विधानसभा का चुनाव हुआ तो कांग्रेस के साथ क्या हुआ था, कांग्रेस को 40 सीटें आई।
जी। जी।
अगर आप ये सोच रहे हैं कि जो विधानसभा में अगर लोकसभा में 7 सीटें भाजपा को आ गई है और विधानसभा में आप सोच रहे हैं कि भाजपा को 70 सीटें आ जाएंगी, तो ये
हम्म। जी, जी।
वो गलत।
भी एक बहुत बड़ी खुशफहमी है।
जी, जी।
देखिए एक और बात भी बहुत जरूरी है इसमें,
भाजपा
ये
नहीं
खुशफहमी में आ गई है लगता है।
नहीं, देखिए भाजपा ना खुशफहमी में है,
नहीं इसमें एक और भी बहुत जरूरी बात है,
हम्म।
भाजपा ना किसी बुलावे में है, लेकिन जो ज़मीनी स्तर पर वास्तविकता है उसको भी आप नकार नहीं सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी।
जिस प्रकार से
तो मोदी के नाम पर विधानसभा चुनाव लड़ना कितना, कितनी
तो मोदी है नहीं,
ये देश का
समझदारी की बात लग रही है?
वो हो ही
मैं
देखिए
जो ये
प्रदेश की
इनसे इनेलो की
haryana का चुनाव
जनता बहुत
राय ले लीजिए।
था,
समझदार है, वो जानती है कि प्रदेश का इलेक्शन प्रदेश के इश्यूज पे
जी, जी।
नहीं वो मैं कहना, मैं
लड़ा जाता है।
जी, जी, सीमा जी, जी।
ये कहना चाहती हूँ कि जो ये इलेक्शन था ये देश का इलेक्शन था।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे जनता ने देश के हित में जो मोदी जी को चुना, देश के हित में चुना।
हम्म। हम्म।
पर जो haryana का इलेक्शन होगा विधानसभा का, वो लोकल इलेक्शन होगा।
जी।
जो जनता लोकल इसमें मुद्दे उठाए जाएंगे और लोकल विधायक चुना जाएगा।
जी, अपना विधायक चुनेगी। जी।
और अब सब ये चाहते हैं कि हमारा जो मुद्दा haryana प्रदेश में जो लोगों के हितों में जिन्होंने काम किया, वहाँ आदरणीय चौटाला साहब ही एक है।
हम्म। हम्म।
मैं तो ये दावे से कहती हूँ कि भाजपा के पास तो सीएम कैडर, सीएम के लिए कोई कैंडिडेट भी नहीं है।
चेहरा नहीं है। जी, भाजपा के
उन्हें जरूरत
अगर आप
पास तो सीएम
उन उन्हें
देखना, ये दावे से
के लिए कोई
जरूरत उनकी
कहती हूँ कि जब
चेहरा नहीं है दूसरे
उन्हें ज़रूरत नहीं है, हमारा
सीएम का
पाँच साल के लिए। जी।
हमारा उनके साथ गठबंधन है और कुलदीप जी सीएम के कैंडिडेट हैं,
देखिए
हम्म।
बहुत स्पष्ट है।
हम्म।
दूसरी बात जो मेरे भाई ने भी 2009 के बारे में चर्चा छेड़ी, भाजपा का जो शीर्ष नेतृत्व है, अरुण जेटली जी, नितिन गडकरी जी, सुषमा स्वराज जी, इवन मुरली मनोहर जोशी जी जब वो रथ यात्रा की शुरुआत में आए थे, सब ऑन रिकॉर्ड है जो कह चुके हैं कि बहुत अच्छा होता अगर भाजपा और हजका का गठबंधन 2009 में ही होता तो हम 2009 में ही सरकार बना गए होते।
हम्म। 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 जी। जी।
ये बात वो बहुत अच्छी तरह से जो शीर्ष नेतृत्व है उसको रियलाइज करता है, उन्हें ज़मीनी हकीकत का बहुत अच्छे से पता है।
हम्म। जी।
एज I said कि सिर्फ ग्राउंड के ऊपर, क्योंकि कुछ लोगों की अपनी निजी महत्वाकांक्षाएं हो सकती है, ओपिनियंस हो सकते हैं, अपना दृष्टिकोण हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
हम्म। हम्म। तो आपको नहीं लगता है कि जो लोकसभा चुनाव थे उसमें भाजपा का जनाधार बढ़ा है और इसी वजह से सात सीटों पर उसकी जीत हुई है?
जितना बड़ा इलेक्शन होता है इश्यूज कुछ और होते हैं।
हम्म।
जब हम लोकसभा से विधानसभा पे आते हैं इशू बदल जाते हैं, विधानसभा से जिला परिषद या म्यूनसिपैलिटी पे आते हैं इश्यूज बिल्कुल बदल जाते हैं।
तो और बिल्कुल बदल जाते
जी।
सीमा जी बैठे हैं, पंचकूला एमसी के प्रधान रह चुके हैं, बेहतर बता सकते हैं कि एमसी के इलेक्शन तो एक डॉग फाइट की तरह एक एक वोट के लिए लड़े जाते हैं।
हम्म।
उससे आप ऊपर जाते हैं, एमएलए की सीट का इलेक्शन होता, कहानी बदल कुछ और कुछ और मुद्दे होते हैं, और एमपी का इलेक्शन तो मुद्दे ही कुछ और है।
हम्म। जी जी। सत भाजपा क्या सतही तौर पर बिना रिसर्च वर्क किए ही डिमांड कर रही है? क्या ऐसा लग रहा है कि चलो कुछ भी मान लेंगे तो पूरा कर लेंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि मेरे भाई मेरे भाई जो है ना, वो इसको पूरी तरह से समझ नहीं पा रहे।
फील गुड फैक्टर है।
हम्म।
क्या भाजपा के लिए मुद्दे और थे और हजका के लिए मुद्दे और थे?
हम्म। हम्म।
नहीं नहीं, मैं वो नहीं कह रहा जी, मैं मैं मैंने मैंने पार्टी के लिए अलग नहीं बोला, मैंने
मुद्दे नहीं तो वो जो नहीं, नहीं वो
जी।
इलेक्शन लोकसभा और विधानसभा की बात की।
वो मुद्दे तो हाँ लोकसभा के लिए मुद्दे सेम थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
उन मुद्दों के उन मुद्दों के
वो देश का वो देश का विकास था, ये प्रदेश के विकास की बात है।
जी।
बिल्कुल ये जो चुनाव हुआ वो मोदी
दोनों दोनों यहाँ मोदी जी यहाँ मोदी जी नहीं सीएम बनेंगे।
हम्म जी।
मोदी जी के नाम से इलेक्शन लड़ा गया।
जी, चेहरा नहीं है भाजपा के पास प्रधान
नहीं नहीं
बिल्कुल।
मुख्यमंत्री
और मैं तो ये
किसने
पद के लिए
मैं
कहा है?
फिर।
तो ये कहना चाहूँगी कि अगर तो तीन चार नाम है
जब ज़रूरत होगी तो वो चेहरा भी दिखा देंगे, लेकिन अभी इस प्रकार की कोई आवश्यकता नहीं है।
जी जी, समय समाप्ति की कगार पर आ गया, बहुत बहुत शुक्रिया।
अभी इस प्रकार की कोई आवश्यकता नहीं है, जब ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी
जी जी
जब अनाउंस होगा
अब
दिखा दें।
जी, ढूंढ लेंगे
तब
अब अब हम वही अब
चेहरा जी।
इनके पूरी भीतरी लड़ाई तब
हम वही बात कर रहे हैं जो
जी, भाजपा का
सामने
हम कह रहे
जवाब है कि
आएगी इनकी।
हाँ।
समय आएगा तो चेहरा भी मुख्यमंत्री के लिए ढूंढ लिया जाएगा।
ढाई साल ढाई साल इनके भी हैं और उनको।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का, क्योंकि समय समाप्त हो गया है prime चर्चा में आज के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया अपने मेहमानों को करते हैं। फिलहाल prime debate में आज यही समाप्त करते हैं। आज का गठबंधन की शर्तों पर समझौते की मूड में बिल्कुल नहीं है, वो 45 से कम सीट पर बिल्कुल मानने को तैयार नहीं है। ढाई सालों के लिए सीएम की कुर्सी की शर्त जो है उस पर भी वो अड़ी हुई है, जिसे शायद ही haryana भाजपा मानती नजर आ रही है। जो तनाव है वो दोनों दलों में बना हुआ है। देखना होगा कि सोमवार को जो अहम बैठक होने वाली है भाजपा की, उसमें प्रदेश भाजपा के नेता क्या फैसले लेते हैं। फिलहाल prime चर्चा में बस इतना ही। नमस्कार।
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।